भर में नष्ट हो जाए, ये काफ़ी रिपीटेड है तो उसको कहते हैं क्षण भंगुर क्षण भर में नष्ट होने वाला। फूलों की गुच्छा, फूलों का गुच्छा, देखिए काफ़ी यूनिक है और बहुत से लोगों को मालूम भी नहीं होगा। तवक, संगीत जानने वाला या संगीत की नॉलेज रखने वाला संगीतक कहलाता है। जिसने मुकदमा दायर किया है वो वादी कहलाता है और जिसके विरुद्ध मुकदमा दायर दायर किया गया है वो प्रतिवादी कहलाता है। तो ये हिंदी के शब्द हैं और इंग्लिश में सबको मालूम रहते हैं, हिंदी में भी आपको मालूम होना चाहिए। मधुर बोलने वाला मधुर भाषी, भाषा मतलब बोलना, मधुर मतलब मीठा, ठीक है। धरती और आकाश के बीच का स्थान अंतरिक्ष कहलाता है। हाथों के महावत के हाथों का लोहा का हुक, ठीक है, हाथी के जो महावत होता है उसके हाथ में जो हुक होता है, हाथी का लोहे का हुक, वो कहलाता है अंकुश। इसके बाद नेक्स्ट है जो बुलाया ना गया हो, जो बुलाया ना गया हो अनाहुत। सीमा का अनुचित उल्लंघन करना, सीमा का अनुचित उल्लंघन करना, अतिक्रमण करना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट है जिस नायिका का पति परदेश चला गया हो उसे हम क्या कहेंगे, पोषित पतिका। इसके बाद है जिसका पति प्रदेश से वापस आ गया हो, आ गया हो आगत पति का, पति का, पति का, और पोषित मतलब चला जाना और आगत मतलब आगमन, आना, वापस आना। जिसका पति परदेश जाने वाला हो, ठीक है, जिसका मन दूसरों की ओर हो, साध्य और संध्या और रात्रि, रात्रि के बीच की बेला, माया करने वाला, किसी टूटी फूटी इमारत का अंश, दोपहर से पहले का समय, कनक जैसी आवा वाला या हृदय को विदीर्ण करने वाले। ये काफ़ी रिपीटेड हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, इनको ज़रूर आप लोग रट लें। अगर आप देखें जैसे कि माया करने वाला माया, माया भी कहलाएगा, कनक जैसी आवा वाला कनकाया कहलाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये जो ऐसे शब्द हैं जो मुश्किल से लोगों को याद होते हैं, आपको बस रिवीजन करना है अच्छे तरीके से, आप इसको लर्न कर सकते हो। हाथ से कार्य करने का कौशल हस्तलाघव कहलाता है। आपने आप उत्पन्न होने वाला ऋण कहलाता है। जो लौट कर आया हो अप्रत्यागत कहलाता है। जो कार्य कठिनता से हो सके दुष्कर कहलाता है। जो कार्य कठिनता से हो सके वो कहलाएगा दुष्कर। जो देखा ना जा सके आलक्ष्य, बाएँ हाथ से तीर चला सकने वाला सव्यसाची। जो स्त्री जैसे सूर्य, जो वह स्त्री जिसे सूर्य ने भी ना देखा हो, वह स्त्री जिसे सूर्य ने भी ना देखा हो, असूर्यम राश्य। यज्ञ में आहुति देने वाला पौधा, जिसे नापना संभव ना हो, असाध्य। जिसने किसी दूसरे का स्थान अस्थायी रूप से ग्रहण किया हो, स्थानापन्न।